हेलो स्टूडेंट्स, तो देखो आज हम शुरू करने जा रहे हैं इलेवंथ क्लास का एक बहुत ही बेसिक्स और इंपॉर्टेंट चैप्टर, जिसका नाम है Atomic Structure. जैसे कि आप सभी जानते हैं, एक क्वेश्चन तो इसे पक्का ही पक्का है, लेकिन ये आपके साथ साथ फिजिक्स में भी बहुत हेल्प करता है, क्योंकि फिजिक्स में जब आप ट्वेल्थ क्लास के अंदर मॉडर्न फिजिक्स पढ़ते हो तो वहाँ पर भी Atomic Structure के कई कंसेप्ट यूज में आते हैं। चलिए बिल्कुल बेसिक से हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पार्टिकल्स की डिस्कवरी की। तो दो इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स आप पढ़ते हैं, एक होता है cathode ray discharge tube experiment, जहां से आपने इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी की थी, और दूसरा एनोड रेज की हम यहाँ पर बात करेंगे। तो बेसिकली आपने बचपन में बहुत कुछ इनके बारे में पढ़ा हुआ है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको इनके बारे में ध्यान रहनी चाहिए। तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले discharge tube experiment, that is cathode rays से, जहां से डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन हुई थी। I think मतलब आई मैं समझ सकता हूँ थोड़ा फ्लक्चुएट हो रहा होगा, पर आप समझ सकते हैं ना, दिख तो रहा है आपको। है क्या ये ग्लास ट्यूब होती है सील्ड, लेकिन यहाँ पे एक वैक्यूम पंप लगा होता है। ये वैक्यूम पंप यहाँ पर अल्ट्रा लो प्रेशर क्रिएट करने के काम आता है। लिखा हुआ है गैस एट लो प्रेशर, ठीक। ये कैथोड है, ये एनोड है। यहाँ पर आप हाई वोल्टेज लगाते हो तो अराउंड टेन थाउजेंड वोल्ट के आसपास का जब आप इस ट्यूब पर वोल्टेज अप्लाई करते हो, कितना, टेन थाउजेंड वोल्ट, और ये वैक्यूम पंप की सहायता से, मदद से हम यहाँ पर ten to the power minus six millimetre of H G इतना लो प्रेशर क्रिएट कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है, हमें कैथोड से निकलकर एनोड की तरफ जाती हुई कुछ रेज दिखाई देती हैं, जिनको हम किस नाम से जानते हैं, कैथोड रेज के नाम से जानते हैं, ठीक। तो बेसिकली इन कैथोड रेज के अंदर क्या होता है, क्योंकि देखो ये रेज नेगेटिव इलेक्ट्रोड से पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव कर रही हैं, तो एक चीज ये इंडिकेट कर रही है कि इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, इसीलिए पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ जा रही है। फर्दर इनके नेगेटिव चार्ज को कंफर्म किया गया था कि जब इनके ऊपर अलग से इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड लगाया जाए तो ये नेगेटिव चार्ज की डायरेक्शन में क्या हो रही थी, डिफ्लेक्ट हो रही थी। तो वहां से कंफर्म हुआ कि इसके अंदर इन कैथोड रेज पर नेगेटिव चार्ज है। दूसरा, इन कैथोड रेज के ऊपर जो इनके अंदर मतलब ये कैथोड रेज है, क्या ये कोई पार्टिकल है, तो ये देखने के लिए इसके रास्ते में एक पिन व्हील रखा गया। ये पिन व्हील क्या हो रहा था, कंटिन्यूसली यहाँ पर रोटेट कर रहा था। इसका मतलब कोई ना कोई मैसिव पार्टिकल आकर इस पिन व्हील से टकरा रहा है, जिसकी वजह से लगातार क्या हो रहा होगा, घूम रहा होगा। दूसरा, किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ रखने पर ये उसकी शार्प शेडो क्रिएट कर रहा था। इसका मतलब ये जो रेस हैं स्ट्रेट लाइन में मूव करती हैं। जैसे आप देखो यहाँ पे जाके टकराएगी तो इसी का शार्प शेडो बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा ही, सारे एजेस आपको दिखेंगे, सारे कॉर्नर्स आपको दिखेंगे। वो तभी हो सकता है जब लाइट बेंड नहीं हो रही है, वो स्ट्रेट लाइन पाथ में मूव कर रही है। तो cathode rays straight line path में मूव करती हैं। कैथोड रेज के अंदर पार्टिकल्स होते हैं जिनका अपना कुछ ना कुछ मास होता है। इनिशियली इनिशियली इन पार्टिकल्स का नाम रखा गया था नेगाट्रॉन्स। क्या रखा गया था? नेगाट्रॉन्स, और बाद में बदल के इनका नाम कर दिया गया इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, ये कुछ बेसिक सी इंफॉर्मेशन है जो आपको कैथोड रेज के बारे में पता होनी चाहिए। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, देखो जैसे मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर क्या होगा, कैथोड से इलेक्ट्रॉन्स जनरेट होंगे। तो ये जो बैटरी आपने लगाई, इस बैटरी से इलेक्ट्रॉन जाते हैं और यहाँ कैथोड से निकलकर ये एनोड की तरफ ट्रैवल करना शुरू करते हैं। अभी आप आगे चलकर देखोगे इस प्रोसेस में क्या होता है, जो आपने गैस यहाँ पर भरी है उस गैस को ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, आयनाइज करते हैं, जिससे क्या होती है आपकी सेकंड टाइप की rays that is anode rays generate होती है। तो उनकी बात हम बाद में करते हैं, अभी हम यहाँ पर बेसिक चीज डिस्कस करते हैं कि कैथोड से कुछ रेज निकल के एनोड की तरफ जा रही है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, कैथोड रेज बोलते हैं। और इनके अंदर बेसिकली कौन से पार्टिकल्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये जो नेचर ऑफ कैथोड रेज होता है, नेचर ऑफ कैथोड रेज से हमारा क्या मतलब है कि इसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं उनके चार्ज और मास का रेशियो। तो देखो, चाहे आप यहाँ हाइड्रोजन गैस भरो, चाहे हीलियम भरो, चाहे O2 भरो, कैथोड रेज में तो क्या हो रहा है, बैटरी से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं जो कि यहाँ से यहाँ मूव कर रहे हैं, तो उनका नेचर गैस के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद रखनी है, कैथोड रेज का नेचर यहाँ पर भरी गई गैस और इस इलेक्ट्रोड के मटेरियल पर डिपेंड नहीं करता। आप चाहे यहाँ ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड यूज करो, आप चाहे यहाँ प्लेटिनम इलेक्ट्रोड यूज करो, या किसी और मेटल का भी आप इलेक्ट्रोड यूज कर लो, जो कैथोड रेज में पार्टिकल जनरेट होंगे वो अब भी क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स ही होंगे।
We have huge collection tutorial videos which you can acquire on our Etoosindia social media channel. You can like, share our Facebook and Twitter page along with subscribe our YouTube channel and click on the bell icon for more updates.